दोस्तों आज मार्केट बहुत अच्छा था, इसने बोथ साइड मूवमेंट दिखाया, बाय और सेलर दोनों को प्रॉपर ट्रेड करने का मौका दिया। तो आज के इस वीडियो में बात करना चाहूंगी कल निफ्टी बैंक निफ्टी किस तरीके का मूवमेंट दिखा सकता है, कौन से लेवल इंपॉर्टेंट होंगे, डिटेल में आप लोग वीडियो में बने रहिएगा। चैनल पे न्यू है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले बात करना चाहूंगी निफ्टी के बारे में, बट उससे पहले बात करना चाहूंगी आज हमने कुछ लेवल दिए थे आपको निफ्टी बैंक निफ्टी और कुछ स्टॉक के बारे में, उसको जरा चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए जैसे ही मार्केट ओपन हुआ, प्री ओपन हुआ, हमने आपको यहाँ पे अपडेट कर दिया था, ठीक है, फ्लैट ओपनिंग हुई थी। और यहाँ पे एक चार्ट हमने सेंड किया था एशियन पेंट का, आप एशियन पेंट चेक कर सकते हैं। आज रेजिस्टेंस ब्रेकआउट दिखाया और लगभग फिफ्टी सिक्सटी पॉइंट का इसने मूव मूवमेंट दिखाया। ओके, सेकेंड दोस्तों बैंक निफ्टी की बात करेंगे तो हमने क्लियरली आपसे कहा था 51,300, 51,400 इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, इसके ऊपर यदि सस्टेन करता है तो यहाँ से अपसाइड मूव देखने को मिल सकता है और सस्टेन नहीं करता है तो गिरावट हो सकती है। सस्टेन की और यहाँ से देखेंगे लगभग 500 टू 600 पॉइंट का इसने अपसाइड मूव दिखाया। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बात करेंगे टीसीएस के बारे में। टीसीएस में देख सकते हैं यहाँ पे 4367 का रेट है और दोस्तों इसने जो लो लगाया है लगभग 4331 के आसपास का, मीन्स इसने भी प्रॉपर गिरावट दिखाई। इसके बाद बात करेंगे निफ्टी आवरली इवनिंग स्टार था, आप देख सकते हैं निफ्टी प्रॉपर रिट्रेसमेंट पे गया और वहां से लगभग सेवेंटी एट्टी पॉइंट का इसने भी गिरावट दिखाया, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे भी देख सकते हैं फिर हमने बैंक निफ्टी का कुछ देर बाद आपको 941 में एक चार्ट अपडेट कर दिया था जब बैंक निफ्टी ने यहाँ पे डाउन ट्रेंड लाइन फॉर्म किया था। तो होल डे देखो मोटा मोटी यहाँ पे देखो होल डे आपको लाइव मार्केट का अपडेट मिलता है। जैसे कोई पैटर्न फॉर्म होता है यहाँ पे आपको मैं अपडेट कर देती हूँ, जिससे आपको काफी कुछ सीखने को मिलता है। कोई बाय सेल का रिकमेंडेशन नहीं देते। हाँ, मेरे चैनल पे आप आओगे तो आपको एटलीस्ट कैंडलस्टिक का नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे देखो क्या था ब्रिटानिया इवनिंग स्टार, अब आपको देखना होगा ना इवनिंग स्टार पे क्या करते हैं, सेल करते हैं या बाय करते हैं, इतना आपको समझ में आना चाहिए, ठीक है। और देखेंगे तो ब्रिटानिया ने भी दोस्तों आज लगभग आ, आ, मतलब सत्तर अस्सी पॉइंट के आसपास का इसने भी डाउनफॉल दिखाया, ठीक है। इसके बाद H D F C bank देख सकते हैं सिक्सटीन फाइव पे हमने आपको ये चार्ट अपडेट किया था, इसने जो हाई लगाया सिक्सटीन थर्टी फोर के आसपास का, ठीक है, सोलह सौ चौंतीस रुपये का। ओके, उसका दोस्तों निफ्टी का फिर हमने अपडेट किया था, देख सकते हैं। और ये एक Webinar है चार अगस्त को, ज्वाइन कर सकते हैं कोई भी, चलो कोई नहीं। अब यहाँ पे बात करेंगे निफ्टी के बारे में। तो हमने क्या किया, तो हमने क्या कहा था दोस्तों, निफ्टी में क्या है, एक सेलिंग पैटर्न फॉर्म है और यदि ये क्या करता है चौबीस आठ सौ पचास के नीचे रहता है तो गिरावट हो सकती है। आज ये रिट्रेसमेंट के लिए गया हुआ था ऊपर, बट यहाँ पे देख सकते हैं सिंगल कैंडल ने बहुत अच्छा फॉल दिखाया। लगभग तीन बजे के आसपास मैंने एक मैसेज किया था कीप आई ऑन निफ्टी, क्योंकि मुझे दिख गया था निफ्टी में गिरावट होने वाली है। और जैसे मैंने मैसेज किया आफ्टर फाइव मिनट गजब का ये दोस्तों इस कैंडल की बात करें, गजब की गिरावट इसने दिखाई। ओके, अब डायरेक्टली बात करेंगे कल के लिए, कल निफ्टी में क्या हो सकता है। तो अगेन बोलना चाहूंगी निफ्टी अभी भी अकॉर्डिंग टू दिस, ये जो इवनिंग स्टार पैटर्न है इसके अकॉर्डिंग सेल में ही है और इसके अकॉर्डिंग यदि कल के दिन ये 24,850 के नीचे रहता है, क्योंकि रिट्रेसमेंट में भी चला गया, ठीक है, यदि 24,850 के नीचे रहता है तो फिर यहाँ से ये स्लोली क्या करेगा, 24,600 तक का लो दिखा सकता है। हमने दोस्तों कल आ, कल डेली की बात की थी, यहाँ पे देख सकते हैं डेली टाइम फ्रेम पे क्या है, डबल टॉप भी है, बट आज इसने इसका लो ब्रेक नहीं किया। लो की बात करेंगे तो 24,774 का, चौबीस हजार सात सौ चौहत्तर का, ठीक है। यदि ये लो ब्रेक होता है तो डबल टॉप के अकॉर्डिंग भी सेल हो जाएगा। कल के लिए बात करेंगे तो 24,000 यहाँ देखिए 850, ये इंपॉर्टेंट लेवल है। ओके, इसके नीचे आया तो बहुत अच्छी गिरावट होगी, नीचे नहीं आया तो थोड़ा सा वेट कर लेना। यदि इसके बीच में कहीं पे भी ओपन होता है गैप अप भी, कहाँ पर, इस एरिया में दोस्तों, ठीक है, और यदि फाइव मिनट पे या पंद्रह मिनट पे सेलिंग फॉर्म करता है तो फिर ये भी सेलिंग जोन होगा। समझ में आया, ये भी सेलिंग जोन ही होगा। बार बार क्या कहता है, रिवर्सल फॉर्म होना जरूरी है। कहीं भी, भी ओपन हुआ रिवर्सल फॉर्म करता है पाँच मिनट पंद्रह मिनट पे, तो वो भी सेलिंग जोन आपका होगा। इसके अंदर का हाई क्या होगा, एसएल होगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे डायरेक्टली बात करेंगे बैंक निफ्टी के बारे में। बैंक निफ्टी ने तो गजब का मूवमेंट दिखाया आज। मैंने एक एक अपडेट आपको दे दिया था, लगभग दो बार इसका चार्ट सेंड किए थे। एक मॉर्निंग में ये देखो आप यहाँ पे 51,300, हमने क्या कहा था, इंपॉर्टेंट लेवल है आज के लिए। यदि इसके ऊपर सस्टेन करता है तो यहाँ से ये 51,700 तक जा सकता है, ऐसा हमने कहा था। ओके, और ये आज जो हाई लगाया है 51,955 के आसपास का, ठीक है, बहुत अच्छा इसने मूवमेंट दिखाया। हाई एक बार चेक कर लेते हैं, बट कोई नहीं। आ, ये दोस्तों 51,952 का, ठीक है, अप्रॉक्स, ठीक है। तो इसने अपसाइड मूव दिखा दिया, ठीक है। अब डायरेक्टली बात करें कल के लिए। देखो कैंडलस्टिक बहुत जरूरी है, सपोर्ट रेजिस्टेंस बहुत इंपॉर्टेंट है इंट्राडे ट्रेड के लिए। ओके, अब यहाँ पे थोड़ा सा समझ लो, कहीं को समझना है तो थोड़ा सा टाइम यहाँ पे लगेगा आपका, बट समझ में आपको आ जाएगा। यहाँ आप देखिएगा मॉर्निंग में इसने क्या किया था, सस्टेन वर्ड का मतलब समझो, डीप लिया बट क्लोज इसके ऊपर दिया और जस्ट ने सेकंड कैंडल बुलिश फॉर्म कर दिया। सस्टेन का मतलब ये हुआ कि कंटिन्यू कंटिन्यू 51,300 के ऊपर रहना चाहिए, नीचे नहीं। तो अब आप देखो ना, कंटिन्यू इसके ऊपर ही तो रहा है, नीचे कहाँ गया? इसको कहते हैं सस्टेन करना। सस्टेन किया, ये लो ऊपर गया। तो यहाँ पे आपको क्या करना था, या तो फ्यूचर बाय करते या कॉल ऑप्शन बाय करते, जो करना था, या बुलिश की कोई भी स्ट्रेटजी आप यूज कर सकते थे, ठीक है।
अब दोस्तों यहाँ पे देखो डायरेक्टली बात करेंगे कल के लिए, तो कल के लिए भी सेम चीज है। ये क्या है, इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया है। यदि इस बीच में कहीं पे भी बैंक निफ्टी ओपन होता है या डीप भी लेता है 51,300, 51,400 कहीं पे भी, ठीक है, ओपन होता है, ओपन होने के बाद सस्टेन करे, बुलिश कैंडल फॉर्म करे, तो फर्दर ये ऊपर जा सकता है इस तरीके से, ठीक है। वहीं पे बियरिश कब होगा, यदि ये ब्रेक होता है देन 50, सीधा समझो 51,300 के नीचे बैंक निफ्टी बियरिश है और जब तक इसके ऊपर है तब तक आपका बाय ऑन डिप में है। सिंपल सी बात है, समझ में आ गया। तो अब देखिए कल क्या होता है, क्या ये गैप डाउन करता है, नियर सपोर्ट ओपन करता है डायरेक्टली, या फिर यहीं पे फ्लैट ओपन करता है, ठीक है। तो कल के लिए ये क्या है, इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, अगेन सस्टेन किया तो यहाँ से फर्दर ऊपर, जिस तरीके से आज बाइंग का मौका दिया हो सकता है कल भी दे। तो यदि सस्टेन नहीं करता है, सपोर्ट ब्रेक करता है, तो फिर सपोर्ट ब्रेकडाउन पे सेल साइड का ट्रेड बना सकते हैं। यहाँ से ये नीचे दोस्तों 50 कहाँ पे आएगा, 51,000 तक आ सकता है, ठीक है। दोस्तों आगे कुछ स्टॉक के बारे में बात करना चाहूंगी, बट उससे पहले बोलना चाहूंगी यदि आप लोगों ने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया है तो रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए। 4 अगस्त को Webinar होने वाला है, ओके। इसमें काफी कुछ सीखने को आपको मिलेगा। जैसे आपको एटलीस्ट देखो, जैसे आज ब्रिटानिया में क्या हुआ, गिरावट हुई, या फिर बैंक निफ्टी में क्या हुआ, एक अपसेट उछाल देखने को मिला, इसके पीछे रीजन क्या था। या एचडीएफसी बैंक की बात करेंगे, एशियन पेंट की बात करेंगे, तो इसके पीछे रीजन क्या था, क्यों इसने अच्छा मूवमेंट दिखाया, ओके। तो ये सारा कुछ आपको सीखने को मिलेगा इस Webinar के अंदर। 3 आवर का लाइव क्लास होगा, जहां पे कोई डाउट होगा, क्वेरी होगा, आप डायरेक्ट मेरे से बात कर सकते हैं, मेरे से डाउट पूछ सकते हैं, ओके। और इसके अलावा आपको मिलेगा इसका रिकॉर्डिंग भी। तो फी दोस्तों ज़्यादा नहीं है, 299 का एक नॉमिनल सा फी है, आप चाहें तो रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। आपको लिंक वेबसाइट पे भी मिल जाएगा या फिर टेलीग्राम पे आप है तो यहाँ से भी ले सकते हैं, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। आज मैंने कई स्टॉक के बारे में बात किया था, लाइक ब्रिटानिया, या फिर बात करेंगे एचडीएफसी बैंक का, एशियन पेंट का, सभी ने बहुत अच्छा मूवमेंट दिखाया। टीसीएस भी उसमें गिरावट हुई थी, दो डाउन साइड के थे, दो अप साइड के थे, ठीक है। बहुत चारों स्टॉक ने बहुत अच्छा मूव दिखाया। अब यहाँ पे बात करेंगे कल के लिए, कल क्या हो सकता है। तो दोस्तों यहाँ पे मेरे रडार पे एक ही स्टॉक है, वो है ब्रिटानिया का। रीजन क्या है तो आप देखोगे अभी भी इसने डेली के अकॉर्डिंग जो टारगेट है वो नहीं दिया, और आज तो गजब का मौका था, इसलिए मैंने जब ये लगभग कहाँ पे था दोस्तों, लगभग ये था आपका यहाँ पे फिफ्टी नाइन फिफ्टी नाइन हंड्रेड के आसपास में था, इसी टाइम मैंने आपको मैसेज किया था, ठीक है, मतलब चार्ट अपडेट किया था, और वहां से आप देखेंगे तो अच्छी गिरावट हुई, ठीक है। तो कल भी इसमें गिरावट कंटिन्यू रह सकती है। यहाँ पे क्या है, इवनिंग स्टार पैटर्न, इसके अकॉर्डिंग जो टारगेट है वो है 5600 का। तो ओवरऑल की बात करेंगे ब्रिटानिया का जो ट्रेंड है वो बियरिश है, तो यहाँ पे आप सेल ऑन राइज की स्ट्रेटजी यूज कर सकते हैं। वहीं पे दोस्तों अदर स्टॉक की बात करेंगे, चाहे वो एसबीआई कार्ड हो या फिर आ, एशियन पेंट हो, तो ये सारे स्टॉक या एच डी एफ सी बैंक हो, तो ये सभी स्टॉक क्या है, बुलिश ट्रेंड में है, तो यहाँ पे आप बाय ऑन डिप के स्ट्रेटजी यूज कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ जो भी हमने बताया है कोई भी टिप्स रिकमेंडेशन बिल्कुल भी नहीं है, मुझे जैसा लगा मैंने आप लोगों को बताया। यदि आपको ट्रेड करना होगा खुद एनालिसिस के ओन ट्रेड कीजिए, उससे आपका एनालिसिस भी बेटर होगा। और आशा करते हैं आज का वीडियो पसंद आएगा। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर न्यू है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।